प्रिय विद्यार्थी, आज के इस क्लास में आप लोग का स्वागत है और हम लोग Lamiaceae कुल के बारे में विचार किया जाएगा। पर इसमें सबसे पहली बात महत्वपूर्ण मैं आपको ये बता दूँ कि देखिए, हम लोग लैबिएटी के नाम से इसको जानते हैं। क्या? लैबिएटी। पर इसका actual scientific name according to rule of nomenclature Lamiaceae है। दोनों नाम सही है, पर हम लोग Lamiaceae के रूप में इसे आगे चल के बोलने बोलने का प्रयास करेंगे। इसे मिंट फैमिली के भी नाम से जाना जाता है और इसमें 260 जेनेरा और 3200 3200 स्पीसीज की जानकारी है जो वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूशन वाले हैं। भारत में चौंसठ जेनेरा और 400 स्पीसीज का जानकारी हुआ है। अब इस के कुछ कॉमन प्लांट्स के नाम हम लोग जानें तो एक तो है कोलियस एरोमेटिकस, इसे अजवाइन कहते हैं। दूसरा प्लांट है ल्यूकस लैंटना, इसे गुम के नाम से भी जाना जाता है। तीसरा एक इसका महत्वपूर्ण प्लांट है लेवेंडुला वेरा, जिससे लेवेंडर ऑयल निकलता है। चौथा है मेंथा पिपरीटा, यह पुदीना के नाम से हम लोग जानते हैं, जिससे मेंथॉल भी बनता है और घरों में हमारे इस्तेमाल भी होता है चटनी वगैरह में। रॉयलिया, यह एकमात्र ट्री प्लांट है इसका। और उसके बाद ऑसिमम सैंक्टम, यह Tulasi, Tulasi का एक और वैरायटी है ऑसिमम बैसिलिकम कहते हैं। साल्विया, साल्विया की दो वैरायटी ओर्नामेंटल प्लांट है। और उसके बाद थाइमस वल्गेरिस, यह भी ओर्नामेंटल है। तो आइए अब फैमिली के पौधों को देखकर हम लोग इसे जानने का प्रयास करें। तो यदि पत्ते को गौर करिएगा तो बाएं तरफ सबसे ऊपर में है कोलियस एरोमेटिकस, अजवाइन जिसे कहते हैं, और उसके बाद उसके नीचे में ल्यूकस की स्पेसीज एस्पेरा है, यह गुम के नाम से जाना जाता है, यह वीड है। और यह भी बता दिया जाए कि प्रायोगिक कार्य में आपके लिए यह फ्लावर सहज ही उपलब्ध रहता है, वीड है, आपके महाविद्यालय में भी यह है। और उसके नीचे में है बाएं तरफ सबसे नीचे में मेंथा पिपरीटा, यह है पुदीना।
और दूसरे तरफ शीर्ष पे दाहिने तरफ यह है कृष्ण Tulasi और उसके नीचे जो हरे पत्ता वाला है वह है रामा Tulasi और उसके नीचे में लाल फ्लावर और उसके बगल में एक ब्लू फ्लावर, बैंगनी फ्लावर जो है, ये दोनों साल्विया के स्पीसीज हैं और ये ओर्नामेंटल हैं। ये पार्कों में आपको बड़ी आसानी से मिल जाएंगे। एक का नाम जो कोने में है गुलाबी कलर का, यह है साल्विया विस्कोसा और जो बैंगनी कलर का है यह है साल्विया ऑफिसिनेलिस इसके बगल में। और इसके ठीक बगल में बाएं तरफ बढ़ते हुए तीसरा जो है ब्लू फ्लावर, यह है रोजमेरियस ऑफिसिनेलिस। रोजमेरियस ऑफिसिनेलिस से रोजमेरी ऑयल बनता है, परफ्यूम में इसका इस्तेमाल किया जाता है। और तब फिर एकमात्र स्कूल का वृक्ष पौधा, यह हर्बेसियस कुल है, सब पौधे इसके हर्बेसियस छोटे होते हैं, पौध होते हैं, वृक्ष नहीं होता है, पर यह एक वृक्ष है जिसे समर रॉयल के नाम से जाना जाता है। तो इस प्रकार से इसके ये कुछ कॉमन प्लांट्स हैं। अब Tulasi की फैमिली या मिंट मतलब होता है पुदीना, पुदीने की फैमिली के नाम से हम लोग जाने। और यह भी कि Ajwain एक मसाला है और उसके पत्ते का सब्जी और पकौड़ी बनता है। तो इस प्रकार से इससे परिचित होते हुए हम लोग आगे चलते हैं। अब हम लोग इस फैमिली के सिस्टमेटिक पोजीशन के बारे में विचार करेंगे। इसका किंगडम प्लेनेटी है, प्लांट है तो प्लेनेटी में ही आएगा। और इसके सेल वाल रिजिड होते हैं, यह इसकी विशेषता होती है। सब किंगडम फैनेरोगेम्स फ्लावरिंग प्लांट है। क्लास इसका डाइकॉट है, इसमें दो कॉटिलेडन होते हैं, दो दाने वाला इसका बीज होता है और रेटिकुलेट विनेशन होता है और इसका फ्लावर पेंटामेरस होता है। कहने का तात्पर्य कि फ्लावर के अधिकतर भाग जो हैं वो पाँच पाँच की संख्या में सामान्य तौर पे होने चाहिए। सब क्लास इसका गैमोपिटेली है, इसके पेटल्स फ्यूज होते हैं। यह जुदा बात है कि फ्यूज पेटल ऊपर से लोब्ड भी होते हैं, नीचे से वो फ्यूज रहते हैं, नैरो होते हैं ट्यूब जैसा, ऊपर आने के बाद उनके लोब अलग-अलग हो जाते हैं।
सीरीज इसका इन्फेरी है। इन्फेरी में इंफीरियर ओवेरी रहता है। इट डज नॉट मीन कि सदैव इंफीरियर ओवेरी होगा, और ढेर सारे कैरेक्टर जिसके मिलते हुए रहेंगे, पर यदि ओवेरी इंफीरियर नहीं है तो भी उसे इस ग्रुप में रखा गया है। तो इन्फेरी के एक और कैरेक्टरिस्टिक्स है कि इसमें कार्पेल्स दो होते हैं। ऑर्डर इसका लैमियल्स बोला जाता है और इसका पहचान जाइगोमार्फिक फ्लावर से, फ्लावर की जो सिमेट्री होती है वह जाइगोमार्फिक होती है। कोरोला बाइलिप्ट होता है। चार या दो स्टेमिन होंगे, चार या दो स्टेमिन होंगे। तो जब चार होंगे तो दो बड़े दो छोटे होंगे, उनकी फिलामेंट बड़ा और छोटा होता है, इस वजह से उन्हें Didynamous कहते हैं। और जो ओवेरी है वो टू टू फोर लाकुलर होती है। सामान्य तौर पे टू लाकुलर, लेकिन फॉल्स सेप्टा पड़ गया तो फोर लाकुलर, सेप्टा फॉल्स। साइजोकार्पिक इसके फ्रूट का नाम है। तब ये है लैमियल्स। इसका फैमिली है स्क्रोफुलेरिएसी। पहचान का देखिए कितना आसान तरीका है, एक Tulasi का डंडी को, तने को देखिए और वह क्वाड्रेंगुलर आपको दिखाई देगा, चार एंगल उसमें रहता है, तो क्वाड्रेंगुलर स्टेम होगा। और इस परिवार को एक ही कैरेक्टर के आधार पर यदि पहचानना है तो वह होता है इसका इन्फ्लोरेसेंस vertecellaster. और उतना से भी काम न बने तो गाइनोबेसिक स्टाइल, स्टाइल गाइनोसियम के आधार से निकल के ऊपर जाता है, तो गाइनोबेसिक स्टाइल। ये है फैमिली के छोटे में तीन पॉइंट के द्वारा इसे कैसे पहचान लेंगे और इसके बारे में डिटेल इसके गुणों की हम लोग आगे विचार करेंगे। फैमिली के गुणों के डिटेल विचार जान, जानने करने के पहले हम लोग थोड़ा सा ध्यान इस बात को दें कि यह हालांकि मिंट फैमिली कहा जाता है, पर इसका सबसे कॉमन और हमारे सांस्कृतिक धरोहर के रूप में विख्यात Tulasi इसी ग्रुप की है। और Tulasi के इतने नाम हम लोग देखें, रामा Tulasi और श्यामा Tulasi, एक सांवला पत्ता और एक हरा पत्ता। हरा पत्ता रामा Tulasi, श्यामा काला पत्ता श्यामा Tulasi. काला नहीं, हल्का सा छांव उस पर रहता है, वह एकदम से डीप ग्रीन नहीं होगा। तो इसके ये इतना तक तो हम सभी जानते हैं हमारे ख्याल से, अपने कल्चर के हिसाब से। अब देखिए यहाँ पर एक है स्वीट तुल-, तुलसी, एक है होली बसील और तीसरा है लेमन बसील। तो तुलसी के ये पांच प्रकार हम लोग कम से कम अब आज के बाद से जाने ज़रूर से। इसके पांच कौन-कौन है? रामा तुलसी, श्यामा तुलसी, लेमन, अ, बसील और होली बसील और स्वीट बसील। अब देखिए इनके नाम हम लोग जान लें। Rama Tulsi Ocimum sanctum, Krishna Tulsi Ocimum tenuiflorum, Amrita Tulsi Ocimum tenuiflorum, sweet basil Ocimum basilicum, Thai basil Ocimum Thai, thaersiflora और purple basil Ocimum basilicum, lemon basil Ocimum citrodorum. तो इसमें और भी, अ, कुछ प्लांट्स के बोटेनिकल नेम हैं। तुलसी एक महत्वपूर्ण पौधा है, <clears throat> हमारी सांस्कृतिक धरोहर है। इसके बारे में कुछ और भी जानने की ललक हम लोग में सदैव होनी चाहिए। चलिए हम लोग आगे चलते हैं। अब कुछ टर्म्स हम लोग जान लें जो कि टैक्सोनॉमी की रीढ़ है। यदि टर्म्स नहीं जानेंगे तो इसे रटना पड़ेगा और प्रयोगशाला में ये काम हम लोग कर ही नहीं पाएंगे, क्योंकि वहाँ हमें देख के इन गुणों के आधार पर ही पहचाना जाता है। तो देखिए, एक तो हम लोग आज स्टेमन के अरेंजमेंट पे कुछ ध्यान दे रहे हैं। पहला है मोनोएडल्फस, मेनी स्टेमेंस, जहाँ स्टेमेंस अनेक हो और उनके फिलामेंट फ्यूज हो, ये फ्यूज हो के एक ट्यूब बनाता हो, कुछ इस प्रकार से फ्यूज हो मेनी स्टेमन की एक ट्यूब का निर्माण कर दें, उससे एंथर निकला रहे। तो इस प्रकार जब मेनी स्टेमन फ्यूज होके एक ही ग्रुप या गुच्छा बनाते हैं, मोनो मतलब एक, एडल्फस एंड्रोसियम, मोनोएडल्फस। डाई एडल्फस, देखिए इसमें स्टेमन दो ग्रुप में बटा रहता है। देखिए मोनोएडल्फस मालवेसी में होता है और डाई एडल्फस में जैसे दस स्टेमन है तो नौ एक फिलामेंट में, जैसा कि ऊपर मालवेसी में बताया गया वैसा फ्यूज होके है, पर एक फ्री और अलग है। तो इसके ग्रुप कितने हुए? दो हो गए, एक ट्यूब जो नौ का बना हुआ है ग्रुप और एक अलग फ्री है, तो ये दो ग्रुप में स्टेमन पाए गए। तो ऐसा एग्जाम्पल है फबेसी में, और इसे लेग्यूमिनोसे के नाम से भी जानते हैं इस फैमिली को, और इस टेक्निकल टर्म का नाम है डाई एडल्फस। अब देखिए अगला टर्म है टेट्राडिनाइमस। इसमें छः स्टेमन होंगे, चार बड़े होंगे, दो छोटे होंगे। और ये बड़ाई छोटाई क्यों होगा? क्योंकि फिलामेंट चार के अलग होंगे और दो के अलग होंगे, एक लंबा और एक छोटा होगा। यह ब्रेसिकेसी फैमिली के में पाया जाता है और इसका दूसरा नाम इस फैमिली का क्रूसीफेरी भी है।
Didynamous, जहाँ पर चार स्टेमन हो, दो लंबे और दो छोटे, अपने फिलामेंट की अनइक्वल साइज के कारण, तो ऐसी स्थिति में इसे टेट्राडिनेमस कहेंगे और इसे Didynamous कहेंगे, सॉरी। और यह Didynamous इस Lamiaceae फैमिली का जो हम लोग पढ़ रहे हैं उसकी विशेषता है, पर यह साथ में जो इसके पहले फैमिली हम लोग पढ़ चुके हैं स्क्रोफुलेरिएसी में भी ऐसा होता है। अब एक अगला टर्म है connivent. Anthers are held together but not actually fused surrounding the gynoecium. Gynoecium के चारों तरफ यदि एंड्रोसियम एक ज-, एक ही, आ, साथ हो पर आपस में फ्यूज ना हो तो इसे कोनिवेंट कहा जाता है। ठीक है, इस तरह से जैसे मैं कुछ एग्जाम्पल हर बार देता हूँ, आप लोग कुछ कुछ और टर्म इससे अपने से भी जानने का प्रयास किया करिए, यह इंटर में आप लोग को पढ़ाया जा चुका है। अब देखिए इस फैमिली का habit, plants are mostly aromatic herbs, जिसमें से सुगंध निकलता है, एरोमेटिक स्मेल, और इसमें हर्ब तो होते हैं पर श्रब्स का नाम लिया जाए तो पोगोस्टेमन है और लियोनोटिस है, ये दोनों श्रब हैं। और एक समर रॉयले आपको पहले मैं बताया था फर्स्ट स्लाइड में कि एकमात्र ट्री इसका भी है, पर वह अमेरिका में पाया जाता है, यहाँ नहीं है। रूट इसका टैप रूट होता है और ब्रांच्ड होता है, पर कभी-कभी रेयरली झखड़ा जड़ या एडवेंटिशियस रूट भी पाया जाएगा, और यह मेंथा में होता है। मेंथा मैंने आप लोग को याद होगा पुदीना के संबंध में बताया था मैं, मेंथा पिपरीटा। स्टेम देखिए इसका एरियल होगा, वायवीय हवा में रहेगा, हर्बेसियस होगा, सॉफ्ट होगा, रेयरली वुडी, कभी-कभी यह वुडी भी होता है, काष्ठीय। तो वुडी कब होगा? श्रब होगा और ट्री होगा तो वुडी हो जाएगा। यह इरेक्ट भी हो सकता है और प्रोस्ट्रेट भी हो सकता है। क्वाड्रेंगुलर स्टेम इसका कैसा होगा? क्वाड्रेंगुलर होगा, चार एंगल वाला। हेयरी, उस पर हल्के हेयर्स पाए जाएंगे, रोम युक्त होगा। ब्रांच, उसमें ब्रांचिंग होगी, वह सॉलिड भी हो सकता है और हॉलो भी हो सकता है, खोखला पाइप के समान भी। Sometimes underground suckers are also found. Suckers रहता है जो चीज़ प्रोस्ट्रेट स्टेम उसका एक हॉरिजेंटल ग्राउंड के साथ चलेगा और उसके नोड पर से जगह जगह एरियल सूट उसका निकलेगा। यह मेंथा में पाया जाता है। लीव्स इसके अपोजिट होते हैं, डिकसेट होते हैं, मतलब मुख्य ब्रांच पर भी और मुख्य एक्सिस पर भी और ब्रांच पर भी।
एक्स सेसाइल भी हो सकते हैं और पेटियोलेट भी हो सकते हैं। रेयरली वर्ल्ड, यदा कदा ये घेरे में भी पाए जा सकते हैं। सिंपल होंगे, सिंपल पत्ती होगा, पेटियोलेट होगा या सेसाइल भी होगा। अब Tulasi में कैसा होता है तो एक डंडी छोटा सा हम लोग लगा देखते हैं पत्ती में, तो ये पेटियोलेट हो गया। एक स्टिपुलेट, स्टिप्यूल्स नहीं पाए जाते हैं। Hairy with aromatic smell, hair भी रहेगा, लिप्स में भी हल्के हो सकते हैं और एरोमेटिक स्मेल रहता है। Tulasi का एक पत्ता तोड़िए, मसलिए और स्मेल लेने की कोशिश करिए। इंटायर पिनेटिफाइड, ये एक विशिष्ट केस में प्रीवोस्किया में, यूनिकास्टेट और रेटिकुलेट विनेशन। इनफ्लोरेसेंस मैं बताया एक ही कैरेक्टर इनफ्लोरेसेंस से पहचानिए, vertecellaster. इस vertecellaster a pair of condensed dichasial cyme at each node से बना होता है। फ्लावर इसका पेडिसिलेट होता है या सेसाइल भी हो सकता है। ब्रैक्टिएट, ब्रैक्ट पाया जाएगा, कंप्लीट होता है, मतलब चारों whorl calyx corolla androecium gynoecium एक ही फूल में पाया जाएगा। जाइगोमार्फिक होगा पर रेयरली एक्टिनोमार्फिक भी हो सकता है। यह मेंथा का केस है, पुदीना वाला। हार्मोफ्रोडाइट दोनों सेक्स उसमें रहेंगे, मेल फीमेल सेक्स एक ही फ्लावर में, पर रेयरली यूनिसेक्सुअल भी हो सकता है। और तब एग्जाम्पल आता है थाइमस का। फ्लावर पेंटामेरस होते हैं, सामान्य तौर पे पाँच के ग्रुप में रहते हैं और हाइपोगाइनस होता है। कैलिक्स में पाँच सेपल होते हैं, गैमोसिपैलस होगा, बाइलैबिएट होगा। यह साल्विया और थाइमस का केस है। और इतना ही नहीं, यह परसिस्टेंट होगा। जैसा कि मैं पहले भी स्क्रॉफ के केस में बताया था, ये सोलनेसी का मुख्य कैरेक्टर है। आ, पहचान के लिए आपके यहाँ बैगन आता है, कहते हैं कि उसके सिर पे ताज लगा हुआ है। वह ताज क्या है जानते हैं? वह कैलिक्स है, सेपल है उसका, कैलिक्स। टमाटर में भी यह केस होता है। तो इसी प्रकार जो कि फल बनने तक मौजूद रहे तब तक तो ये झरता नहीं है तुरंत, तो इसलिए इसे परसिस्टेंट कहते हैं, परसिस्टेंट कैलिक्स। एस्टिवेशन इसका वाल्वेट भी हो सकता है और इम्ब्रिकेट भी हो सकता है, इन्हीं दोनों में से कोई रहेगा। वाल्वेट रहेगा तो सबके किनारा एक बराबर में रहेंगे सारे सेपल्स के, और इम्ब्रिकेट होगा तो एक का दोनों किनारा नीचे, एक का दोनों किनारा ऊपर, और बाकी तीन के ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर नीचे, मतलब एक ऊपर और एक नीचे।
When a bilabiate calyx is present, the arrangement of sepal may be one by four as in Ocimum और two by three as in Calamintha. अब देखिए इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है कि सेपल्स जो है यह गैमोसिपेलस है, तो सेपल तो जुड़ गए और ये कप के समान इनको होना चाहिए था, पर ऊपर में इनमें लोब पाया गया और वह लोब ऐसा हुआ कि चार का लोब तो एक में जुड़ा हुआ दिख रहा है और उससे थोड़ा गहराई तक जाके लोब दूसरा निकला हुआ है, तो चार बटा एक कहेंगे। और यदि ऑसिमम का केस देखेंगे तो एक तरफ तीन लोब और एक तरफ दो लोब, मतलब कि गैमोसिपेलस तो होगा, पर जो इसके लोब का बंटवारा है तो दो एक साइड में दिखेंगे और तीन दूसरे साइड में, और ये दोनों मिलके दो लिप बाई लिप्ट कंडीशन बनाएँगे। ये होठ से मतलब है, जैसे दो लिप होता है। एक बटा चार आसिमम में, एक बार फिर से याद करिए, तुलसी आसिमम एक बटा चार और काला मिंथा में दो बटा तीन। अब देखिए इसका कोरोला, यह भी गैमो होता है, पांच पेटल सामान्य तौर पे होते हैं, और जब गैमो होगा, गैमो होगा माने जुड़ा हुआ, तो यह ट्यूब के समान संरचना बनाता है आधार पे। अभी वाइडेंस टुवार्ड्स the mouth, और जब ऊपर की ओर आएंगे तो वो और चौड़ा हो जाएगा। बेल आपने देखा होगा तो बेल नीचे में थोड़ा कम रहता है और जब ऊपर जाएगा तो बेल का जैसा आकार देखें उस तरह से, तो इसका ट्यूब और लंबा और इलोंगेटेड होता है। फाइव टूथ, इसमें जो, अ, लोब हैं वो पांच रहेंगे, आर सब इक्वल, वो बराबर नहीं रहेंगे, एंड मोस्टली बाइलेबिएट, अधिकतर बाइलेबिएट होंगे। In Mentha four lobe corolla arises due to the fusion of two upper teeth, दो ऊपर के टीथ फ्यूज कर जाते हैं, अ, इस वजह से फोर लोब्ड कोरोला दिखता है। इन ऑसिमम और Coleus the petals arrangement is gamopetalous four by one. Ocimum में हम लोग ध्यान दें क्या, four by one petal, four petals are in the posterior upper lip and only one petal in the anterior lower lip. Aestivation in petal is valvate और imbricate as of calyx. Androecium typically only four stamen, Didynamous कंडीशन कहते हैं, two plus two. And posterior stamen is reduced and represented by a staminode. In Salvia only two stamens on the anterior side are found. Stamens generally introrse, gynoecium को फेसिंग होंगे अंदर की तरफ तो इंट्रोज कहेंगे, और डा-, डाई, डाइथिकस मतलब दो दाने के समान इसका संरचना रहेगा तो डाइथिकस कहा जाएगा। गाइनोसियम इसका बाइकार्पेलरी होता है, दो कार्पेल होते हैं, या सिनकार्पस होता है अर्थात जुड़े होते हैं, और ओवेरी इसका सुपीरियर होता है। Situated in hypogynous honey secreting disc, और बाइलॉकुलर होता है पर becomes tetralocular by false septum. Axile placentation होता है और one ovule in each locule, her ovule, her locule में एक ओव्यूल होंगे। स्टाइल इसका गाइनोबेसिक होता है, arising from the base of the ovary, यह विशिष्ट कैरेक्टर है। और स्टिग्मा इसका बाइलोब्ड होता है। फ्रूट इसके साइजोकार्पिक होते हैं और सीड इसका नॉन इंडोस्पर्मिक होता है, इसमें इंडोस्पर्म नहीं पाए जाते हैं। अब देखिए इसका एक फ्लोरल फार्मूला, पहले है ब्रैक्टिएट बी आर, और उसके बाद परसेंट का निशान है जाइगोमार्फिक, और उसके बाद प्लस और ऊपर में एरो जैसा, यह बाइसेक्सुअल का निशानी है, और उसके बाद के थ्री बाई टू और फाइव, पाँच होता है, ब्रैकेट में है तो गैमो है, और तीन और दो में इसका लोब है मान लीजिए, और कोरोला में पाँच हैं तो दो बटा तीन है, और यदि किसी केस में चार बटा एक होता है और ये भी ब्रैकेट में है मतलब गैमो है, और किसी किसी में पाँच हो सकता है जिसमें एक ही में सभी जुड़े हुए हैं तो यह बाइलिप्ड नहीं है। एंड्रोसियम इसमें दो प्लस दो, बाद वाला दो स्टेमिनेट हो सकता है या टेट्राडिनेमस होता है। अब गौर करिए, ए से एक रेखा निकल के सी की तरफ जा रही है, मतलब कि एंड्रोसियम स्टेमेन जो है वह कोरोला से जुड़ा हुआ है। तो इस घटना को एक विशेष नाम दिया गया है, इसे इपीपिटेलस कहते हैं। पेटल से जुड़ के यदि पाया जा रहा है तो उस स्टेमेन को इपीपिटेलस कहते हैं। गाइनोसियम बाइकार्पेलरी, ब्रैकेट में है सिनकार्पस और नीचे अंडरलाइन है माने सुपीरियर। अब ये देखिएगा आप लोग कि इंफीरियर फैमिली, इन्फेरी का सदस्य, पर यह कोई अनिवार्य नहीं है कि सब इसमें इंफीरियर हो। आप लोग इसे एक बार कंफर्म करें हमारी तरफ से। Here is the floral formula for Lamiaceae. अब उसी चीज़ को यहाँ बताया गया है। ये बगल में देखिए एक डायग्राम दिया गया है, फ्लोरल डायग्राम।
जिसमें यदि आप देखें कि सबसे बीच में क्या चीज़ है तो वह कार्पेल्स है, बाई कार्पेलरी है, एक लाइन आर पार जा रहा है, पर एक दो फाल्स सेप्टा के वजह से ये टेट्रालाकुलर दिख रहा है। और इसमें चार स्टेमन, नीचे वाले दो छोटे फिलामेंट, ऊपर वाले के दो बड़े, Didynamous कंडीशन। पेटल्स देखिए यहाँ पांच दिखाया गया है और ये जो पांचों पेटल है ये वाल्वेट कंडीशन में है, एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, गैमोपिटेलस। और उसके ऊपर आ जाइए तो आप कैलिक्स देखिए, पांच सेपल्स हैं, सब जुड़े हुए हैं आपस में और उनका किनारा भी बराबर लेवल पे है, तो वाल्वेट है एस्टिवेशन। और नीचे में एक लकीर लगी हुई है, ये ब्रैक्ट है और ऊपर में एक गोली बनी हुई है, यह इसके मदर एक्सिस को शो करता है। अब इस फैमिली का हम लोग थोड़ा आर्थिक महत्व पर विचार करें। देखिए, food starchy say boldy is edible, starchy होने के कारण इसे खाने में इस्तेमाल होता है। लीव्स ऑफ मेंथा, इसका भी चटनी वगैरह बनता है, आप जानते ही हैं। ऑसिमम, ऑसिमम का भी गोल मिर्च और तुलसी का पत्ता और नमक ऐसे खाया जाता है, आप जानते ही हैं। तो ये कंडीमेंट्स के रूप में भोजन में हमारे विशेष तौर से उपयोग हो सकते हैं। अजवाइन का भी देखिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं। मेडिसिनल इम्पोर्टेंस के लिए Ajuga bracteosa, Leucas cephalotus are used in fever, fever को कम करेगा। Mentha piperita and Thymus serpyllum gives menthol. Mentha oil मिलता है बाज़ार में, बहुत महंगा, आठ सौ रुपया किलो मिलता है, इसकी कल्टीवेशन भी किया जाता है। Mentha piperita and Thymus serpyllum gives menthol and thymol. देखिए इसमें मेंथॉल मेंथा से, मेंथा पिपरिटा से और थाइमस सरफिल्ला फिल्लम से थाइमॉल रिस्पेक्टिवली क्योंकि लिखा गया है क्रमिक तौर पे। ये एक्सटेंसिवली मेडिसिन के रूप में यूज होते हैं। लीव्स ऑफ ऑसिमम और ऑसिमम में ये किलीमैंडस चैरिकम है जो कि कपूर का भी निर्माण करता है। Leaves of Ocimum species is used in various ailment, अनेक प्रकार के बीमारियों में तुलसी के पत्ता का इस्तेमाल होता है। Leaves of ornamental plant Salvia, Coleus, Thymus और लेवेंडुला, ये ओर्नामेंटल प्लांट हैं, गार्डन में पाए जाएंगे, गार्डन में ग्रो किया जाता है। परफ्यूम्स बनाने में इस्तेमाल होता है। एरोमेटिक ऑयल थाइमस से, लेवेंडुला से लेवेंडर ऑयल के नाम से जाना जाएगा, और रोजमेरियस से या रोजमेरी रोजमेनिया रोजमेरिनस या रोजमेरी ऑयल इससे निकलता है। और जो कलर है, सिंथेटिक कलर जब नहीं था तो नेचुरल कलर इस्तेमाल हम लोग करते थे, तो यह फ्रूट ऑफ लाइकोपस यूरोपियस से यील्ड रेड डाई, इससे रेड डाई मिलता है। और हरसिंगार के डंडी से, फूल के डंडी से भी लाल डाई मिलता है। एफिनिटीज ऑफ Lamiaceae, अब यह कुल किसके पास है और किससे दूर है यह जाना जाए तो इंगलर, हैलियर, हैलियर, वेटेस्टीन और रेंडल, ये बड़ी फेमस टैक्सोनॉमिस्ट हैं और इन्होंने इस फैमिली को ट्यूबीफ्लोरे में रखा है। The family is closely allied to Acanthaceae. Adhatoda vesica का जो फैमिली एकेंथेसी है उससे यह बहुत समीप होता है। From which it can be distinguished by following character. अब निम्न चार कैरेक्टर आपको दिए गए हैं जिसके आधार पर उससे अलग करिएगा, नहीं तो लगभग एक ही तरह के रहेंगे। देखिए, पहला है क्वाड्रेंगुलर स्टेम और एरोमेटिक स्मेल, या लैबिएटी या Lamiaceae में ही पाया जाएगा। vertecellaster इन्फ्लोरेसेंस Lamiaceae में होगा। Didynamous स्टेमन Lamiaceae में ही होगा। Gynobasic style, tetralocular ovary and casurculous fruit, ये भी इसी में पाए, Lamiaceae में ही पाया जाएगा। इसके द्वारा यह अकेंथेसी से अलग होगा समानताओं के बावजूद। The construction of flower shows that the family is an advanced one among the Gamopetalae. Gamopetalae के अंतर्गत यह एक एडवांस फैमिली इसके के कैरेक्टर या एडवांस कैरेक्टर या शो करता है। इसी वजह से हचिनसन साहब ने placed it at the end of Gamopetalae, Gamopetalae के शीर्ष पर, मतलब सबसे एडवांस फैमिली के रूप में रखा। गैमोपिटैली का एडवांस है ये, याद रखिएगा। पॉलिनेशन मैकेनिज्म, लैबिएटी में एक और विशेषता है इसका पॉलिनेशन मैकेनिज्म। तो इस तरह के सवाल जो हैं अलग से आप में ए और बी जो सेक्शन बी में आपके दो टुकड़े वाला सवाल रहता है उसमें आते हैं फर्स्ट पेपर में, तो इसके लिए मैंने इसे यहाँ डील कर दिया है। आ, पहला पॉलिनेशन के लिए ये विशेषताएँ होती हैं इनमें, the horizontal position of axis of flower, division of corolla into upper and lower lip and position of stamen and stigma below the upper lip which shelters them, जो उनको सुरक्षा भी देता है, and position of nectary at the base of the flower below the lower lip whose anterior part forms a platform for insect. तो मतलब यह है कि जब नेक्टर के लिए जाता है इंसेक्ट तो उसके बैठने के लिए एक प्लेटफॉर्म का काम करता है जो लोअर लिप है, और चूँकि वहाँ वो बैठेगा तो उसके कुछ साइज उसकी रहेगी और तब तक अपर लीफ के गाइनोसियम और एंड्रोसियम अपर लीफ के अंदर वाले आ जाएँगे। तो इस प्रकार से स्टेमन उसके और गाइनोसियम उसके कांटेक्ट में आते हैं और यहाँ से वो पॉलन लेके चलता है। The type of insect visiting these flowers have a remarkable correspondence with the length of the corolla tube. Corolla, corolla gamo होता है तो नीचे वाला हिस्सा ट्यूब की तरह हो जाता है, पहले ही मैं बताया हूँ। तो यह ट्यूब का लेंथ कितना है, इसके आधार पर यह विभेदित हुआ है कि कौन सा इंसेक्ट वहाँ पर फ्लावरिंग का काम कर पाएगा, क्योंकि माउथ पार्ट उसके ट्यूब के उस, अ, गहराई तक पहुँचने चाहिए। दोज विथ शॉर्ट ट्यूब्स, जिसमें शॉर्ट ट्यूब्स है, तो are pollinated, pollinated by flies, flies भी वहाँ पॉलिनेशन क्रिएट कर सकती है। Slightly longer tube, tube flowers जैसे थाइमस है तो पॉलिनेटेड बाई बीज। साल्विया और Lamium with still longer flower, Lamium और साल्विया जिसमें कि लॉन्गर ट्यूब होगा, आर पॉलिनेटेड बाई बीज। अब देखिए दोस्तों, हम लोगों ने ये देखा, आप लोगों को, आ, नीचे लिखे हुए पाँच सवाल जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, इसका जवाब लिख के और मुझे व्हाट्सएप ग्रुप में भेजिएगा। अटेंडेंस देखने के बाद और उसके बाद इसका सवाल का जवाब हमारे पास आ जाना चाहिए। इतना समझिए कि जो इतने सवाल को जान रहा है वह, आ, इस फैमिली के बारे में अच्छा जान रहा है। मतलब ये सवाल अलग से उठा के पूछे जाते हैं, तो इसलिए आपको मैं यहाँ पर इसे रख दिया हूँ और आप लोग इसे देखते हैं, अच्छा लगे तो लाइक करना चाहिए और सब्सक्राइब भी करना चाहिए। ठीक है, धन्यवाद।